Hello and welcome to loveneesh sir ki class. आज की शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet worksheet नंबर 32 जो कि कक्षा छठी के विद्यार्थियों के लिए है। यह ली गई है हिंदी विषय से और इसमें हम पाठ अक्षरों का महत्व को जारी रख रहे हैं। तो चलिए जल्दी से शुरुआत करते हैं मेरे साथ और समझने की कोशिश करते हैं। प्यारे बच्चों, पिछले कार्यपत्रक में हमने लेखक गुणाकार मुले, यहाँ पे गलत लिखा है भूले, मुले है वो, मुले द्वारा लिखा निबंध अक्षरों का महत्व पढ़ा, जिसमें हमने अक्षरों की खोज एवं अक्षरों के इतिहास के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी प्राप्त की। तो चलिए आज हम अक्षरों के इतिहास के विषय में विस्तार से जानते हैं। तो देखिए, प्रागैतिहासिक मानव ने, यानी पुराने बिल्कुल आदि मानव, मानव ने सबसे पहले चित्रों के जरिए अपने भाव व्यक्त किए, जैसे पशुओं, पक्षियों, आदमियों आदि के लिए चित्र। इन संकेत, चित्र संकेतों से बाद में भाव संकेत अस्तित्व में आए, जैसे एक छोटे से वृत्त के चहुं और किरणों की द्योतक रेखाएं खींचने पर वह सूर्य का चित्र बन जाता था। बाद में यही चित्र ताप या धूप का द्योतक बन गया। शब्द याद रखना, द्योतक। इस तरह अनेक भाव संकेत अस्तित्व में आए। तो यहाँ पर जो हमने अभी शब्द पढ़ा, द्योतक का मतलब होता है प्रतीक, यानी हम कोई चीज बनाते हैं और हम कहते हैं ये इसका प्रतीक है, ठीक है। तो द्योतक का मतलब प्रतीक होता है। और इस तरह अनेक भाव संकेत अस्तित्व में आए, यानी वो वास्तविक रूप में आए। तब जाकर काफी बाद में आदमी ने अक्षरों की खोज की। अक्षरों की खोज के सिलसिले को शुरू हुए मुश्किल से 6000 साल हुए हैं, केवल 6000 साल। और आप देख रहे हैं यहाँ पर जो आप देख रहे हैं, चित्र देख रहे हैं ना, इन चित्रों के माध्यम से ही शायद उसने अपनी बात को दिखाना शुरू किया होगा। जैसे ये शिकार का दृश्य है, तो आ, किसी ने कहा होगा क्या करना है, तो उसने ऐसे शिकार का चित्र बना दिया, तो इसका मतलब शिकार बन गया। फिर धीरे धीरे फिर भाव संकेत भी आए और अक्षर बनते चले गए, ठीक है। तो चलिए अब हम चल रहे हैं अपने प्रश्नोत्तर की ओर। तो पहला प्रश्न है कि प्रागैतिहासिक मानव ने सबसे पहले किसके जरिए अपने भाव व्यक्त किए थे? अक्षरों के जरिए, चित्रों के जरिए, समाचार पत्रों के जरिए, इनमें से कोई नहीं। तो सही उत्तर है चित्रों के जरिए। फिर इसके बाद है प्रश्न नंबर दो, चित्र संकेतों के बाद अस्तित्व में आए। कौन अस्तित्व में आए? भाव संकेत, ताप संकेत, धूप संकेत या चित्र संकेत? तो चित्र संकेतों के बाद भाव संकेत अस्तित्व में आए। फिर अक्षरों की खोज के सिलसिले को शुरू हुए मुश्किल से कितने साल हुए हैं? पांच हजार साल, दो हजार साल, छह हजार साल या फिर आठ हजार साल? सही उत्तर है, जल्दी बताओ, ग, छह हजार साल। प्रश्न नंबर चार, किसने अक्षरों की खोज की? आदिवासियों ने, मुनियों ने, चित्रकारों ने या आदमी ने? किसने? भाई देखो, हमारे जो यहाँ पर लिखा हुआ है वो आदमी ने ही लिखा हुआ है, तो हम इसको कर देते हैं आदमियों ने, ठीक है।
फिर पांचवा प्रश्न, किसके चहुओर किरणों की द्योतक रेखा खींचने पर वह सूर्य का चित्र बन जाता था? एक छोटे से आयत के चहुओर, एक बड़े वृत्त के चहुओर, या एक छोटे वृत्त के चहुओर, या एक बड़े आयत के चहुओर? तो सही उत्तर है एक छोटे से वृत्त के चहुओर, मतलब चारों ओर। और उसके बाद एक गतिविधि, अस्तित्व एवं द्योतक, इन शब्दों के अर्थ खोजकर लिखिए। अस्तित्व और द्योतक का मतलब क्या होता है देखते हैं। तो देखिए द्योतक आप यहाँ पर लिख सकते हैं, द्योतक शब्द का अर्थ है प्रतीक। क्या बोला? प्रतीक या सिंबल भी जिसे हम बोलते हैं। और फिर आप लिखेंगे अस्तित्व, अस्तित्व, अस्तित्व शब्द का अर्थ है, तो इसका अर्थ आप ये भी लिख सकते हैं विद्यमान होना, विद्यमान होना, विद्यमान होना, ठीक है, या मौजूदगी भी हो सकता है। तो ये तो थी आज की वर्कशीट। अगर मेरे इस तरह समझाने से अब आपको समझ में आने लगा है तो इस चैनल और वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आप नए हैं तो इसको जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि सारी नोटिफिकेशंस आपको टाइमली मिल जाएं। लेकिन याद रखिएगा, घर से बाहर निकलते समय मास्क अवश्य लगाएं और स्कूल जाते समय तो ज़रूर मास्क लगाएं। और जब भी आपकी बारी आए कोरोना का टीकाकरण ज़रूर करवाएं, क्योंकि कोरोना को हराना है और ज़िंदगी को एक बार फिर से सुहाना बनाना है। इसी उम्मीद के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।